ओम श्री गणेशाय नमः नमः संस्कृताय। मैं प्रकाश सर वाराणसी से E-Learning With Durgesh में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। अब हम सभी लोग पढ़ेंगे संस्कृत भाषा शिक्षण सिद्धांत। तो संस्कृत भाषा शिक्षण सिद्धांत में बहुत सारे पॉइंट्स आ जाते हैं, बहुत सारे टॉपिक हैं, तो हम बारी बारी से कर करके हम पढ़ेंगे। ऐसे सिद्धांत जो संस्कृत भाषा को पढ़ाते वक्त में या पढ़ाते वक्त शिक्षक लोग प्रयोग करते हैं, तो वो सभी के सभी सिद्धांत जो होते हैं संस्कृत भाषा शिक्षण सिद्धांत है। हालांकि बहुत कुछ आपके हिंदी भाषा या किसी भी भाषा शिक्षण सिद्धांत से बहुत कुछ मैच करता रहेगा, लेकिन संस्कृत भाषा शिक्षण सिद्धांत हम लोग यहाँ पढ़ रहे हैं, बहुत सारी चीज़ों संस्कृत को दिमाग में रखते हुए पढ़ेंगे। इसमें बहुत सारे सिद्धांत आ जाते हैं, तो जिसमें से पहला सिद्धांत हम डिस्कस करेंगे, बहुत महत्वपूर्ण सिद्धांत है, इससे प्रश्न भी बहुत अच्छे आए हैं परीक्षाओं में। तो स्वाभाविकता का सिद्धांत। ये स्वाभाविकता का सिद्धांत क्या होता है कि जो बच्चा जब जिस मतलब स्वभाव से सीखता है, मूल बात इसका यही है कि बच्चा क्या करता है, स्वभाव से सीखता है। स्वभाव मतलब आसपास से जो उसके आसपास घटनाएं घटित हो रही होती हैं उन्हीं सारी चीज़ों से वो सीखता है। तो भाषा काचित जन्मदाता प्रवृत्ति ही भवति, मतलब जन्म से ही जन्मदाता की प्रवृत्ति होती है ना, उस तरीके से किसी जन्मदाता की प्रवृत्ति होती है भाषा, मतलब वो धीरे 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 वो ऑटोमेटिक स्वयं से सीखने लगता है। जो आसपास माता पिता परिवार जो भी लोग हैं उसको पालन पोषण कर रहे हैं, जो उसके आसपास रह रहे हैं, उससे वो सीखने लगता है। स्वभाव स्वाभाविक रूप से उसको कोई सिखाने की जरूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिक सीखने लगेगा। भाषा अधिगमनाय, भाषा अधिगमनाय, अधिगमाय या अधिगमाय ही, भाषा अधिगमाय शारीरिक मानसिक क्षमतायाः आवश्यकता होती है। भाषा अधिगम के लिए शारीरिक मानसिक क्षमता की आवश्यकता होती है, ठीक, ये दोनों जरूरत पड़ेगी। अगर पता चला आप बच्चे का जिह्वा ही नहीं विकसित हुआ है सही, तब भी वो नहीं कुछ कर पाएगा, सुन तो पा रहा है लेकिन वो समझ पा रहा है, बोल भी नहीं पाएगा। तो वैसे धीरे धीरे सुनते सुनते वो सुनने तो लगेगा। तो कुल मिला जुला कर करके अगर कान की श्रवण इंद्रिय जो होती है, कान के, कान का जो कान अगर सीधे कर दे, कान अगर कोई दिक्कत आ जाए, बधिर हो जाए, तब भी नहीं सीख पाएगा, सुन ही नहीं पाएगा तो नहीं बोल पाएगा। इसका मतलब भाषा सीखने के लिए, भाषा अधिगम के लिए शारीरिक और मानसिक क्षमता बहुत जरूरी है, इन दोनों का होना जरूरी है, तो ही बच्चा भाषा सीख पाएगा। शिशु जन्म आरंभ्य भाषा अध्येतुम उत्सुको भवति। शिशु जन्म के आरंभ से ही, आरंभ में ही, ठीक है, क्या होता है, भाषा सीखने के लिए उत्सुक होता है। वो धीरे धीरे सुनता जाता है, फिर कुछ न कुछ बोलते जाता है, सुनी सुना बस छोटे छोटे बच्चों के साथ में आसपास की आवाज़ को सुन कर करके वो उसी समय, ठीक है। यदि संस्कृत भाषायाः श्रवणं बालकः जन्म आरंभ एवं शृणोति चेत सा भाषा बालकः बिना क्लेशेन अवगच्छति। यदि संस्कृत भाषा का श्रवण बच्चा जन्म के आरंभ से ही करता रहे, अर्थात सुनता रहे, संस्कृत भाषाओं को सुनता रहे, संस्कृत भाषा में बोलचाल जो भी है उसका बात व्यवहार करता रहे, तो उस बच्चे को बिना किसी क्लेश मतलब बिना किसी परेशानी के वो भाषा आराम से आ जाएगी। चाहे वो संस्कृत के लिए हम करें तो संस्कृत, हिंदी पढ़ेगा तो हिंदी, अंग्रेजी पढ़ेगा तो अंग्रेजी। जिसको बच्चा वह जन्म से उस भाषा में भाषा को सुनता रहे तो निश्चित तरीके से उसका भाषा व्यवहार उसी भाषा में आसानी से होने लगेगा और उसको बहुत ज़्यादा कठिनाई नहीं आएगी उस भाषा को सीखने में। बाल्यावस्थायां बालकस्य स्मरण शक्ति अधिका भवति। बाल्यावस्था में करें बालक की स्मरण शक्ति अधिक होती है, वो देखे रहते हैं, वो किसी चीज़ को उनके दिमाग में बैठ जाता है क्योंकि उनके लिए सब कुछ आश्चर्य होता है, तो उसको उनके दिमाग में बैठा रहता है। हम आप भूल जाएंगे कि पिछले बार आए थे तो दुकान पे ले चल के उनको क्या दिलवाए थे, लेकिन वो सब कुछ धीरे धीरे उनको याद रहता है। तो कुल मिला जुला करके चूंकि उनके लिए सब कुछ नयापन होता है, अभी हमारे ज़िंदगी में कोई नया चीज़ अगर हम लोग देख लें, जो पहली बार अगर हेलीकॉप्टर में यात्रा कर लें या एरोप्लेन में यात्रा कर लें तो वो आश्चर्य होगा ना, अरे यार देखो उड़ रहा है। किसी व्यक्ति को पहली बार जो है रस्सी में बांध करके केवल उड़ा दो, ठीक, वो क्या बोलते हैं पैराग्लाइडिंग क्या बोलते हैं उसको, तो उस तरीके से तो उड़ा दोगे तो फिर वो ज़िंदगी भर थोड़ी भूल पाएगा। ऐसे ही बच्चों के ज़िंदगी में जो चीज़ें शुरुआत में जब वो कुछ करता रहता है तो सब कुछ उसको बहुत नया नया चीज़ दिखता है, फिर वो भूलता नहीं है, उस उसके लिए आश्चर्य हो जाता है ना। तो स्मरण शक्ति उससे बनी रहती है और यही इसलिए कहा गया है कि बाल्यावस्था में बालक की स्मरण शक्ति अधिक होती है। संस्कृत भाषा अध्यापयितुं विद्यालये कक्षायां बहिः तादृशं वातावरणं निर्मितव्यं। करें संस्कृत भाषा शिक्षण के लिए, संस्कृत भाषा अध्याप मतलब पढ़ा पढ़ाने के लिए ना विद्यालय में और कक्षा के बाहर सभी जगह क्या है वैसा वातावरण निर्माण करना चाहिए। जैसे मान लीजिए अगर हम जहाँ पे पढ़ा रहे हों तो संस्कृतमय वातावरण रहेगा तो बच्चा संस्कृत जल्दी से आसानी से सीख पाएगा। यही मतलब वातावरण से आसपास से बिना सिखाए ही स्वयं से ही वो सीख लेता है। यही क्या होता है स्वाभाविकता का सिद्धांत। दूसरा सिद्धांत हम लोग यहाँ पर पढ़ने चल रहे हैं, दूसरा सिद्धांत है अभ्यास का सिद्धांत। अभ्यास सिद्धांत, अभ्यास सिद्धांत इसे बोल सकते हैं। भाषा एक कला भवती। भाषा क्या है? भाषा एक कला भवती, भाषा एक कला होता है ना। कला एवं भाषा, यहाँ भाषा है, कला एवं भाषा अध्ययन अपि अभ्यास से आवश्यकता होती। कला और भाषा अध्ययन दोनों में क्या होता है, अभ्यास की आवश्यकता होती है। बार बार अभ्यास किया जाता है। जब अभ्यास अधिक से अधिक करोगे तो बड़े जल्दी आ जाएगा। ये कहिए कि बहुत अच्छे लेवल का आप भाषा प्रयोग करने लगोगे। संस्कृत भाषा कस्यापि प्रान्तस्य मातृभाषा नास्ति, अतः अस्याः भाषायां कृते महती अभ्यासस्य आवश्यकता वर्तते। करें संस्कृत भाषा किसी भी प्रांत की मातृभाषा नहीं है कि वहाँ पे आ, कोई पूरे लोग संस्कृत बोलते हों। ऐसा कभी कभी सुनने में आता है कि एक गांव है वहाँ पे लोग बहुत सारा केवल संस्कृत ही बोलते हैं, संस्कृत में बात करते हैं, तो लेकिन हमको लगता है कि वो केवल प्रेरित करने के लिए होता है, चूँकि हम वहाँ पे गए नहीं हैं इसलिए हम गारंटेड नहीं बोल पाएंगे ना। तो उसके बारे में बहुत ज़्यादा मैं अध्ययन किया कि हाँ वास्तविकता कितनी है उसके पीछे।
फिलहाल यहाँ पे जो लिखा जा रहा है, जो हम लिखे हैं यहाँ पर कि संस्कृत भाषा जनरली ये दिखा जाता है, संस्कृत भाषा किसी प्रांत किसी भी प्रांत की मातृभाषा नहीं है, अतः अस्याः भाषायां कृते महती अभ्यासस्य आवश्यकता वर्तते। अतः इस भाषा के लिए कुछ अधिक ही अभ्यास की आवश्यकता बताई जाती है, अर्थात संस्कृत सीखने के लिए थोड़ा अभ्यास आपको अधिक करना पड़ेगा। जैसे हिंदी के लिए इतना ज़्यादा अभ्यास नहीं करना पड़ेगा, जहाँ की मातृभाषा अब हिंदी है। हम लोग जैसे बिहार हुआ, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, ठीक, हरियाणा, इन सब एरियाज में, उत्तराखंड में हम लोग हिंदी बोलते हैं, तो हिंदी लोग समझते भी हैं, तो इधर की हम लोग कह सकते हैं कि एक तरीके से मातृभाषा हिंदी है। हालांकि वो धीरे धीरे बदलते बदलते कुछ स्थानों पर क्या होता है, बोली बदल जाती है, तो वो बोली होती है, भाषा हम नहीं करें, भाषा जो है हिंदी ही वो लोग बोलते हैं, बोली कुछ अपने आसपास की बोली बोलने लगते हैं। तो कुल मिला जुला करके हम यहाँ पे यह कहना चाहते हैं कि संस्कृत चूँकि मातृभाषा नहीं है कहीं की, इस किसी प्रांत में, इसलिए कहीं ऐसा जगह नहीं है जहाँ पर बच्चा बहुत ही मतलब बचपन से ही संस्कृत बोलने लगे। इसका मतलब अब वो उधर के सभी के सभी बच्चे संस्कृत नहीं बोल पाते होंगे। जो भी संस्कृत जिससे बुलवाना होगा, जिससे पढ़ाना होगा, जिसको समझाना होगा, वो बचपन से ही अगर संस्कृत में उसके साथ में बात व्यवहार किया जाए तो निश्चित तरीके से उसके लिए बहुत आसान हो जाता है। अभ्यासः द्विधा भवति। अभ्यास दो तरीके का होता है, कौन कौन, एक मौखिक और एक लिखित, दोनों अभ्यास कर सकते हैं। जो अभ्यास करेंगे वो वाली कौशल का विकास आप में अधिक हो जाएगा। जिस जिसका आप अभ्यास नहीं करोगे उसका क्या होगा, उतना अच्छा विकास नहीं करेगा। तो कह रहे हैं कि अभ्यास द्विधा भवति, अभ्यास दो तरीके को किए जाते हैं, मौखिक अभ्यास और लिखित अभ्यास। मौखिक अभ्यास और लिखित अभ्यास दो तरीके से अभ्यास होते हैं। यदि संस्कृत भाषायाः वारं वारं अभ्यासः क्रियते एवं संस्कृत श्लोकानां, सुभाषितानां, नीतिकयानां, नवरस पदानाम् इत्यादि अंशानां प्रयोगः यदि लौकिक जीवने अधिकतया भवति चेत छात्राः संस्कृतं प्रति अभिरुचिं प्रदर्शयन्ति। यदि संस्कृत भाषा में हम लोग बार बार अभ्यास करें या बच्चों से बार बार अभ्यास करवाया जाए, संस्कृत में श्लोकों का अभ्यास करवाया जाए, सुभाषित जो सुभाषित होते हैं, सुभाषितम ना, अमृत वचन जिसको बोलते हैं, नीति परक जो बातें होती हैं, जैसे नीति शतकम में बहुत सारी नीति बातें बताई गई हैं, और नवरस पदानाम रसों से रसों वाले जो मतलब काव्य वाले जैसे कह सकते हैं श्लोक, जिसमें बहुत एक तरीके से तमाम अलंकार रस ये सब गायन करने के लिए हो, तो उसका अगर वो बार बार प्रयोग किया जाए, ऐसे अंशों का या कहानियों को बताया जाए संस्कृत में, तो वो क्या हो जाएगा, उससे देखेंगे कि, कि बच्चे का रुचि उस संस्कृत साइड बढ़ेगा उस कथाओं को पढ़ने के लिए। अगर अभी कोई अगर रामचरितमानस नहीं पढ़ता है, और विश्वास मानिए अगर 10-15 मिनट हम उनके रामचरितमानस के कुछ बातों को बताएं कि इसमें यह चीज़ है, ऐसा है, ऐसा है, कुछ लोगों के अंदर यह जिज्ञासा होने लगेगी कि अरे वाह क्या बात है, निश्चित तरीके से ये इसको थोड़ा पढ़ना चाहिए। तो हम ऐसा अनुभव किए हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसा ले लिए हैं। और गीता की कुछ बातें अगर बताने लगो, कुछ महत्वपूर्ण बातें कहीं जब रोचक चीज़ें हों जिसमें लगे कि हाँ यार इसमें कुछ मिल सकता है, तो निश्चित तरीके से उसको पढ़ेगा, उसमें मन लगने लगेगा। तो वही कह रहे हैं कि यदि लौकिक जीवन अधिकतया भवति, लौकिक जीवन में जो हम लोग जी रहे हैं, इस जीवन में अगर हम इन सब चीज़ों का प्रयोग अधिक से अधिक करें तो निश्चित तरीके से छात्र संस्कृत के प्रति अपनी रुचि प्रदर्शित करेंगे और संस्कृत पढ़ने के लिए उत्सुक होंगे। संस्कृत उत्सुक क्या, वो पढ़ेंगे भी, ठीक है। हम तो पहले नहीं उतना ज़्यादा था, लेकिन शुरू से ही जब थोड़ा बहुत करते करते अब मन लगने लगा, फिर मैंने जो देखो भाषा से पढ़ भी लिया और अच्छा भी लगा हमको, और आज पढ़ने पढ़ाने में भी कोई दिक्कत नहीं हो रही है, ठीक है। पढ़िए और बहुत सारी चीज़ें, अगर साहित्यिक चीज़, साहित्य देखो बहुत मज़ा आएगा, बहुत आनंद आता है साहित्य की चीज़ें समझने पढ़ने में। अब चूंकि रुचि उत्पन्न हो जाएगी तो रुचि के अनुसार बच्चा स्वयं से करने लगेगा। जिस बच्चे के अंदर जिस विषय के प्रति रुचि अधिक हो वह उस विषय को बहुत अच्छे से बड़े गहराई से पढ़ने लगता है। तो तीसरे नंबर में आता है रुचि सिद्धांत। रुचि का सिद्धांत मतलब अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि जिस बच्चे में रुचि, जिस विषय के, के प्रति रुचि होगी वह उस चीज़ को, उस विषय को बहुत तेज करता है, उसमें उसकी लर्निंग बहुत तेज होती है। विद्यालय से वातावरणम छात्राणाम रुचि अनुसारेण स्यात्। कह रहे हैं विद्यालय का जो वातावरण है छात्रों की रुचि के अनुसार होनी चाहिए। जिस तरीके से बच्चा सीखने में उसका मन लगे उस तरीके का वातावरण क्रिएट करना चाहिए। संस्कृत भाषायां यावत् पर्यन्तं छात्राणाम् अभिरुचि भवति तावत् पर्यन्तं संस्कृत अध्ययनं सम्यक रूपेण भवति, भवितुं शक्यते। करें संस्कृत भाषायां, भा-, संस्कृत भाषाओं में जब तक छात्र की रुचि होती है तब तक, तब तक संस्कृत अध्ययन सम्यक रूप से हो सकता है। अर्थात सं-, संस्कृत में ज्ञान, संस्कृत में, अ, अ, बच्चे के, बच्चे का जो, अ, अधिगम होता है वह तब तक होता रहेगा जब तक कि उस, उसके प्रति बच्चे के अंदर क्या हो, रुचि हो, अर्थात लगाव हो जाए, बच्चे का मन करता रहे। जितना अधिक तक किसी भी विषय में हम कहते हैं, हम ऐसा नहीं करें केवल संस्कृत में, लेकिन हम चूंकि यहाँ पे भाषा शिक-, शिक्षण सिद्धांत में यहाँ पे संस्कृत भाषा शिक्षण पढ़ा रहे हैं तो इसलिए हम बार-बार संस्कृत को बोल रहे हैं। अगर कोई बच्चा हिंदी या अंग्रेजी में इतना अच्छा रुचि रखे तो उसके लिए वो भी उतना ही सीखना आसान हो जाएगा। कोई अगर गणित में र-, रुचि रखे तो गणित भी सीखना उसके लिए आसान हो जाएगा। नेक्स्ट है, शिक्षण समय दृश्य श्रव्य उपकरणानां प्रयोगः अनिवार्यतया करणीयः भवति। शिक्षण के समय में दृश्य श्रव्य उपकरण का प्रयोग अनिवार्य रूप से करनी चाहिए। अगर शिक-, दृश्य श्रव्य सामग्री का प्रयोग किया जाता है तो सबसे ज़्यादा बच्चे के अंदर क्या होता है, जिज्ञासा, रुचि उत्पन्न होती है उस चीज़ को, उस विषय वस्तु को पढ़ने के लिए। क्योंकि वह दृश्य श्रव्य सामग्री को देख रहा होता है तो उ-, उसके मस्तिष्क पटल पर सीधे इमेज भी बन रहा है, तो उसके अंदर, अ, मतलब बच्चा पूर्णतः एक्टिव होता है।
क्योंकि बच्चे का उसके प्रति रुचि उत्पन्न हो रहा था। रुचि उत्पन्न करने के लिए सबसे बेस्ट साधन है कि बच्चे को दृश्य श्रव्य सामग्री का प्रयोग कर करके पढ़ाया जाए। तो दृश्य श्रव्य सामग्री का प्रयोग करनी चाहिए ना। कक्षायाम श्याम फलकस्य प्रयोग अधिकतया कर्तव्यम। कक्षा में जो है, जो श्यामपट्ट है, अब आजकल तो व्हाइट बोर्ड भी लग जा रहा है, या फिर इस तरीके से डिजिटल पैनल या फिर जो भी कुछ है, मतलब वो बच्चा देखे जिस पे आप लिख सकें, पढ़ सकें, दिख, उसको बना करके बता सकें। तो अगर आपके पास में इस तरीके से डिजिटल सिस्टम है तो उसमें आप फोटोज भी दिखा सकते हैं। कमल पढ़ा रहे हैं तो कमल का फोटो रहेगा, उसके अंदर उसका क्या हो जाता है, इमेज बन जाता है। जैसे हम लोग पहले क्या करते थे, केवल फूलों का नाम पढ़ते थे, फूलों के नाम रटते थे, कभी फूल देखबे नहीं करते थे कि वो सारे फूल जो जो फूलों के नाम उसमें आते थे सभी फूल नहीं देखे, भूल जाते हैं। जैसे आज भी हमको कलर में बहुत प्रॉब्लम होती है, लाल, पीला, ना, नीला, नारंगी, हरा, सब कलर जानते हैं, लेकिन कभी कभी कुछ कलर में हम नहीं समझ पाते हैं कि इसको क्या कलर कहें। जैसे इस वाले कलर को कत्थई कहें और इस वाले को क्या कहें। अगर इसको हम केसरिया कहें तो एक और बेहतरीन केसरिया आता है, उसको कौन सी कलर कहें। अगर इस वाले को हम पीला कहें तो एक कलर अगर हम इसमें आपको दिखाएं कि बताओ तब यह वाला कौन सा कलर होगा, यह यह वाला कलर बताओ कौन सा होगा। अगर यह पीला था तो यह कौन सा पीला है, और फिर अगर यह भी पीला है तो मान के चलो तब यह वाला बताओ क्या है, कहोगे नारंगी हो गया ना। तो ऐसे ही होता है, जैसे हम लोग जो पढ़ते हैं तो इसको बताते हैं तब यह यह इसको बताओगे यह बसंती पीला है, ठीक, बसंती पीला है। जब आप लोग कैडमियम का टेस्ट कर रहे होंगे तो बसंती पीले रंग का अवक्षेप आता है केमिस्ट्री में ना, तो वो बसंती पीला होता है, एकदम हल्का हल्का जैसे सरसों फूलता है वो वाला पीला, और एक यह वाला पीला जो पीले के साथ में आप लोग अभी लाल पीला कर रहे हो यहाँ पर, तो यह अलग अलग पीला भी है। इसी तरीके से जैसे पिंक कलर हुआ, रेड कलर हुआ, हमको कई रेड रेड जैसा लगता है, हाँ, जैसे अब इसी में देख लो, यहाँ पे आ रहा है ना, देखो ये भी रेड है, ये भी रेड है, ये दोनों रेड हैं, ठीक, ये दोनों रेड हैं, ये भी तो रेड ही कहोगे। अभी कौन रेड, डार्क रेड, ई रेड, लाइट रेड, ये सब रेड बताते चलो, आसमानी हाई ग्रीन, ये भी ग्रीन है, ये भी तीनों ग्रीन दिखाई दे रहे हैं, तो सबका नाम अलग होना चाहिए। फिलहाल जैसे मैं बता रहा हूँ, कभी कभी कुछ कलर में अगर कुछ बच्चा कहता है कि इस कलर का, तो हम नहीं समझ पाते हैं। कोई गांव की भाषा में कहता है काही कलर का, अब समझ में आता है काही कलर कौन सा कलर आया, ठीक है। तो इसी तरीके से क्या होगा, अगर वो दिखा दिखा के बताया जाए, बगल में अगर यहाँ पर जो है कलर का पूरा बॉक्स एक तरीके का कलर बना रहे, उस कलर में रंगा रहे, और यहाँ बता दें कि यह यह कलर है, दिखा के कलर को यह यह कलर, तो उससे बच्चा जल्दी सीख पाएगा कि हाँ इस रंग वाले से मैच कराएंगे तो यह कलर आएगा। इसी तरीके से हर चीज़ में फूल, पशुओं के नाम, पक्षियों के नाम अगर साथ में दिखता रहे और फिर वो उसको बताते चलें तो जल्दी समझ जाएगा, और उसके उससे उस बच्चे के अंदर रुचि उत्पन्न होती रहेगी, हाँ इसके बाद क्या आएगा। हम्म और फिर आप क्या कर सकते हो, केवल बस पक्षियों का नाम दिखाओ, बताओ यह क्या है, ट्रक से आंसर बता देगा बच्चा। दूसरा पक्षी दिखाओ, बताओ यह क्या है, ए बी सी डी, उसमें भी आप लोग बना सकते हो पोल, ए बी सी डी, गौरैया, तोता, मैना, कौआ, इस तरीके से बना सकते हैं और उसका फोटो रहेगा, बच्चा बता देगा, तो उसको उसमें भी बहुत रुचि उत्पन्न होगी। बस बच्चों के अनुसार आपको मटेरियल बनाना पड़ेगा, या फिर ये कहो वैसा आपको चॉइस करना पड़ेगा कि बच्चे के लिए वह हेल्पफुल हो। ऐसा ना हो कि बहुत अपर लेवल का आप बना दिए और फिर उसमें मजा नहीं आ रहा है, तो क्या उसकी रुचि उत्पन्न होगी। अब है सक्रियता का सिद्धांत। चूंकि बच्चा अब रुचि ले, बच्चे का किसी चीज में रुचि होगा, जैसे मान लो दृश्य श्रव्य सामग्री देखा है तो उसमें बच्चे की रुचि उत्पन्न होगी, तो बच्चा क्या होगा, सक्रिय होगा। अब जितना जिस जिस विषय वस्तु के प्रति बच्चा जितना अधिक सक्रिय होगा ना, उस विषय वस्तु को का अधिगम उसके अंदर उतना तेजी से होगा। बच्चे का सक्रिय होना बहुत जरूरी है। अगर बच्चा सक्रिय नहीं है तब फिर सब व्यर्थ है, वो सीख ही नहीं पाएगा ना, सीख ही नहीं पाएगा। तो यही है सक्रियता का सिद्धांत। सक्रियता सिद्धांत संस्कृत शिक्षण अत्यंत उपयोगी वर्तते। सक्रियता का सिद्धांत जो है संस्कृत शिक्षण में अत्यंत उपयोगी बताया जाता है। छात्राणाम अधिगमे मंदगति भवति, सक्रियता मानसिक विकास शीघ्रतया प्राप्यते प्राप्यते। कह रहे हैं कि छात्रों में अगर शिक्षण जो है वह शिक्षण में मंदगति अगर हो, होती है, बहुत कम कर सकते हैं, लेकिन अगर बच्चा सक्रिय हो जाए तो उसका मानसिक विकास बहुत तेजी से हो जाता है। सक्रियता मानसिक विकास शीघ्रतया प्राप्यते, विकासम शीघ्रतया प्राप्यते। अगर वो ऐसा करेगा, यही देखो दो जगह पे आ गया गलती से, तो कुल मिला जुला कर करके वह विकास बहुत तेज करेगा अगर वह सक्रिय रहेगा। तो संस्कृत शिक्षण संबंधित विविध क्रियासु भागम ग्रहणम पुस्तकालये संस्कृत पुस्तकानि पठितम च प्रोत्साहनम दद्यात अध्यापकः। कह रहे हैं कि संस्कृत शिक्षण से संबंधित विविध क्रियाओं को कराना चाहिए, उसमें भाग लेना चाहिए, बच्चों को भाग दिलवाना चाहिए और पुस्तकालय में भी ले जाना चाहिए, तमाम पुस्तकों को पढ़ने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, इनके लिए भी समय देना चाहिए अध्यापक को। ठीक, तब बच्चा उसमें क्या करेगा, पढ़ेगा, समझेगा और उसकी रुचि और वो उत्साहित होगा, अपने आप सब करेगा ना। आगे आता है मौखिक कार्य सिद्धांत। अब जैसे मान लीजिए अध्यापक हैं तो वह कुछ मौखिक रूप से सिखाएंगे, तो पहले तो मौखिक कार्य कुछ दे दीजिए बहुत सारा, जिसमें आपका आ, कहने सुनने वाली बात आती हो, जिसमें आपका श्लोक वाचन, सुभाषितम और कुछ कहानी को बताना संस्कृत में ना, इस तरीके से ए, कुछ आप बच्चे की जो है चार चार बच्चों ग्रुप बना दिए ताकि वो संस्कृत में बातचीत करें। किसी भी भाषा में जो भाषा का बात करेगा उस भाषा की विकास होगी। तो मौखिक कार्य सिद्धांत में मौखिक कार्य दिए जाएंगे, लिखित नहीं। भाषा अध्ययन में श्रोतेन्द्रियम जिह्वा द्वारा आरभ्यते, माने कान से और जिह्वा के द्वारा इसमें आरंभ होता है। मौखिक कार्य इन्हीं दोनों से तो होगा। अगर वह लिखने पढ़ने लगेगा तो लिखित हो जाएगा। तो मौखिक कार्य कान से और जिह्वा के द्वारा आरंभ की जाती है। सर्वप्रथम शिशु श्रवणस्य भाषणस्य च अभ्यासः करोति। सबसे पहले शिशु जो है, बच्चा जो है, श्रवण और भाषण का अभ्यास करता है, सुनने और बोलने का अभ्यास करता है, सुनने और बोलने का अभ्यास करता है। उसके बाद जब वो सुनना बोलना करने लगता है तद अनंतरम पठनस्य एवं लेखनस्य अभ्यास कुर्वन्ति, उसके बाद वह पढ़ने और लिखने का काम करेगा, अर्थात तब जाकर के लिखित में जाएगा, इसके पहले वो मौखिक में काम करता है। इसलिए कहा जाता है कि बच्चे प्रथम प्रथमतया या फिर शुरुआत में क्या करते हैं, मौखिक कार्य अधिक करते हैं, बच्चों से मौखिक कार्य अधिक करवाना चाहिए। तो यह रहा इसका कारण, बच्चा मौखिक कार्य पहले करता है, बहुत सारा श्रवण और सुनता है, बहुत दिनों तक सुनेगा, फिर बोलेगा, फिर सुनते सुनते बोलेगा, तो फिर अब पढ़नेगा, फिर लिखेगा, तो ये बाद में कर, होता है। मतलब श्रवण भाषण अर्थात मौखिक पहले, लिखित बाद में। पठनेन लेखनेन छात्राः निष्क्रियाः श्रोता न भवेयुः, करें पढ़ने लिखने से छात्र निष्क्रिय श्रोता नहीं होने चाहिए। एतत् अर्थ मौखिक अभिव्यक्ति अनिवार्य भवति, अर्थात इसके लिए क्या होना चाहिए, मौखिक अभिव्यक्ति अनिवार्य होती है। तेन उच्चारण शुद्धता आगच्छति, उसका उच्चारण उसको शुद्ध रूप से आना चाहिए, शुद्ध रूप से आता है। अगर वह सुनना और बोलना दोनों प्रॉपर तरीके से करने लगा, अच्छे तरीके से करने लगा, तब वह पढ़ेगा लिखेगा बहुत शुद्ध तरीके से। जो चीज पढ़ेगा उसको भी सही तरीके से पढ़ेगा, जिस वर्ण का जहां से उच्चारण स्थान होगा उसको वहां से उच्चारित करेगा, उसकी कोशिश करेगा करने की, और अगर कहीं इधर होता है तो अध्यापक उसका मदद कर देगा, निश्चित तरीके से बता देगा, क्लियर कर देगा, वह फिर वह वो सही तरीके से उच्चारित करने लगेगा ध्वनियों को। और जब वो सही बोलने लगेगा, सही पढ़ने लगेगा, तो निश्चित तरीके से मानिए को सही लिखने भी लगेगा। अब जब वो लिखेगा तो वह शुद्ध शुद्ध लिखेगा। जब जब शुद्ध पढ़ोगे नहीं तो शुद्ध लिखोगे नहीं। जैसे अगर कह दिया जाए आंखें दो हो चाहे चार, मेरे बिना कोट बेकार, घुसा आंख में मेरे धागा, दर्जी के घर से मैं भागा। मैं जब प्राथमिक में जब आ, मेरा इंटर्नशिप था उसमें मैं गया था, तो मैं एक कविता था, तो जो ही पूछे बच्चे कहने लगे सर गुरुजी बटम बटम बटम, हाँ वो क्या है, वो पहेली है। तो पहेली के माध्यम से सिखा था, बहुत सारे बच्चे चिल्लाने बटम बटम, कुछ लोग बटन कुछ लोग बटम। तो जब बटम चिल्लाओगे, कह दिया जाए चलो अच्छा लिखो, तो कोशिश कोशिश करते करते लिखेगा बटम, और आपको भी पता है कि बटम सही नहीं होता है, बटम नहीं बटन होता है। चूंकि वह बटम बटम चिल्ला रहा था इसीलिए वह बटम लिखा। तो लेखन कैसे शुद्ध होगा, लेखन कैसे सही होगा? जब आप शुद्ध बोलोगे, शुद्ध पढ़ोगे। जब बटम बटम की जगह बटन पढ़ते तो बटन ही लिखते। तो इसलिए कहा जाता है कि शुद्ध लेखने के लिए शुद्ध उच्चारण बहुत जरूरी है। शुद्ध लेखन के लिए शुद्ध उच्चारण बहुत जरूरी होता है। और शुद्ध उच्चारण के लिए शुद्ध सुनना, शुद्ध रूपेण सुनना, आदर्श वाचन। कोनो तुतुराहा मास्टर अगर कह दे कि बोले तो वो आदर्श वाचन तो कर नहीं पाएगा, वह तुतुराएगा और वैसे ही बच्चा सीख पाएगा। तो तुतुराहे मास्टर को भाषा शिक्षक नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो सही साफ साफ तो पहले बोल ही नहीं पाएंगे। जब साफ साफ बोल नहीं पाएंगे तो बच्चे को क्या साफ साफ बता पाएंगे, हाँ? और कम से कम बोलना और लिखना, ये हाथ वगैरह सही रहे ऐसे लोगों को। पैर से दिव्यांग चलेंगे और अब, अब आंख कान से इन सबसे दिव्यांग होने लगे तो फिर तो बच्चा बहुत परेशान हो जाएंगे बच्चों को सिखाने में। उनके लिए वो अपना वो दूसरा विभाग है उसमें ही जाए तो ज़्यादा सीखे। ठीक।
अब चलते हैं छठवीं सिद्धांत हम लोग पढ़ते हैं, क्रम सिद्धांत। ठीक, क्रम सिद्धांत, क्रम का सिद्धांत आ जाएगा। छात्राणाम स्तरानुसारेण संस्कृत भाषायाः प्रयोगः कर्तव्यम तेन छात्राः क्लेशं न अनुभवन्ति। छात्र स्तर के अनुसार, मतलब छात्र का जितना बौद्धिक स्तर है उसी के अनुसार हमको संस्कृत भाषा का प्रयोग करना चाहिए। जब ऐसा हम करेंगे तब उससे बच्चे को कठिनाई का अनुभव नहीं होगा और धीरे धीरे करते करते वह सरल से कठिन की ओर चला जाएगा। आगे है बहुमुखी सिद्धांत। पाठन, बहुमुखी मतलब बहुत तरीके से ना, पाठन समय विषय अवबोध बहुमुखी स्यात्। करें जो पढ़ाते वक्त में जो विषय है उसका सीखना बहुमुखी होना चाहिए। तो नहीं वह कारणेन छात्राणाम सर्वविध विकास भवति, और इस कारण से बच्चे का हर तरीके से विकास होगा। बहुत सारे एग्जाम्पल, बहुत हर तरीके से समझाइए, हर तरीके से उसका एग्जाम्पल दीजिए ताकि बच्चे को बहुत तरीके से उसको कनेक्ट कर पाए और उससे उसका विकास बहुत अच्छा होगा। नेक्स्ट आ जाता है जो बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, यह कौन सा पॉइंट है? वैयक्तिक भिन्नता सिद्धांत। कौन सिद्धांत? वैयक्तिक भिन्नता, वैयक्तिक भिन्नतायाः सिद्धांत। जो वैयक्तिक भिन्नता होती है मतलब अलग अलग बच्चे की अलग अलग सीखने कैपेसिटी होती है, उसकी जो अधिगम क्षमता होती है वो अलग अलग होती है। और चूंकि अलग अलग वातावरण से भी अगर आ जाए, अलग अलग उनका माहौल है तो वहाँ से भी आएंगे तो उनकी अलग अलग तरीके से सोच होती है, उनका बौद्धिक स्तर अलग अलग होता है, तो इस भिन्नता से थोड़ी बहुत अंतर आ जाएगी। और यही कारण है कि चूंकि सभी लोग अलग अलग से आ रहे हैं इसलिए सभी लोगों को किसी एक ही माध्यम या किसी एक ही नियम से सिखाया नहीं जा सकता। आपको क्या करना पड़ेगा, बहुत सारे टेक्निक, बहुत सारे टी एल एम्स, इन सब का यूज करना पड़ेगा, तब जाकर करके बच्चा उसको आ, कुछ बच्चे इस मेथड से, कुछ उस मेथड से, कुछ उस अधिगम सामग्री से, कुछ उससे, अलग अलग गति विधियां प्रविधियां से वो लोग सीखते हैं। भाषायाम अधिकारः कक्षायाः विद्यालयस्य परिवारस्य च वातावरणम् अनुसारेण भवति, अतः एतेषां वातावरणं समीचीनं स्यात्। अतः स्वतंत्रतावरणे, स्वतंत्र वातावरणे छात्रायां जिज्ञासा अधिका भवति। यह स्वतंत्र सिद्धांत है ना। भाषायाम अधिकारः कक्षा विद्यालय से परिवार से च वातावरण अनुसारेण भवति। भाषा का अधिकार या भाषा का जो विकास होता है कक्षाओं और कक्षा या विद्यालय का जो वातावरण होता, कक्षा विद्यालय परिवार इन सब के वातावरण के अनुसार होता है। अतः एतेषां वातावरणं समीचीनं स्यात्, अतः वातावरण सटीक रहेगा, जैसा वातावरण रहेगा उसी अनुसार बच्चा उस तरीके से सीख पाएगा। अतः स्वतंत्र वातावरणे छात्रायां जिज्ञासा अधिका भवति, अर्थात स्वतंत्र वातावरण में छात्रों की, बच्चों की जिज्ञासा अधिक होती है। अगर वहीं कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट हो तो उसमें बच्चा डर के मारे बहुत ज़्यादा सोच नहीं पाएगा, जब बहुत ज़्यादा बोल नहीं पाएगा। तो अब क्वेश्चन पूछा जाए कि अध्यापक के लिए कैसा माहौल, अध्यापक बच्चों के लिए कैसा माहौल बनाए, तो ऐसा बनाए जिसमें बच्चे निर्भीक रहें, जिसमें वो उनका जो ऐसा ना हो कि कुछ हम बोले तुरंत आप डांट दें, कुछ बच्चा बोले तुरंत टीचर डांट दे, को, कोई क्वेश्चन कुछ पूछ रहा तो उसके मन में कुछ चल रहा हो, कुछ बोलता तब तक टीचर डांट दे, तो क्या सोचेगा कि हम तो हमेशा गलत ही बताते हैं, क्यों हम बताएं। फिर क्वेश्चन जो आते रहेंगे उसमें भी वो नहीं बोलेगा, फिर धीरे धीरे वो इनएक्टिव हो जाएगा, क्या हो जाएगा, इनएक्टिव। तो ऐसा नहीं करना है, क्या करते रहना है, ऐसा हमको वातावरण बनाना है, ऐसा स्वतंत्र वातावरण रहे जिसमें छात्र छात्र जो है वह खुल कर करके बोल पाएँ। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि बच्चा डरे ना, ऐसा एनवायरनमेंट देना चाहिए और उस भाषा को सीखने के लिए वो सही हो। जैसे हिंदी अगर हम सिखा रहे हैं तो हिंदी में भाषा भाषा व्यवहार करें, संस्कृत सिखा रहे हैं तो संस्कृत में भाषा व्यवहार करें, उर्दू सिखा तो उर्दू में भाषा व्यवहार करें, माने लक्ष्य भाषा का प्रयोग करें। स्वतंत्र वातावरण व्यक्तिगत भिन्नता ज्ञातुम शक्यते शक्यन्ते। कहना स्वतंत्र वातावरण में ही हम व्यक्तिगत जो बच्चों की अलग अलग व्यक्ति हैं, अलग अलग जगहों से बच्चे आए हैं, तो उनकी भिन्नता को हम जब वो स्वतंत्र रूप से बोलेंगे तभी जान पाएंगे। अगर वो स्वतंत्र रूप से नहीं बोलेंगे, रटी रटाई चीज़ों को बोलेंगे, उसी भाषा का प्रयोग करेंगे जो हम सुनना चाहते हैं, मतलब जो किताबों में दिया गया तो रटने की कोशिश करेंगे। अगर वह स्वतंत्र रहें तो अपनी भाषा में अपने ज्ञान के अनुसार वह बोलेंगे, और जब वो अपने से स्वतंत्र रूप से बोलेंगे तो हम यह कह सकते हैं कि वह स्वतंत्र वातावरण में जब बोलेगा, इसका मतलब है कि वह नेचुरल जो उसके अंदर होगा वही बोलेगा। तो हम उसकी अलग अलग बच्चों में भिन्नता आराम से कर सकते हैं कि वह किस तरीके से ले रहा है, या किस तरीके, या किस स्तर का है, या किस स्तर का है, सब। अगर आप डरवा के धमका को लोगे तो रटी रटाई उत्तर देगा, आप समझ नहीं पाओगे कि किसका स्तर क्या है और क्या होना चाहिए। अतः शिक्षके न अयम सिद्धांतः अनिवार्य रूपेण पालनीयं भवति। न ऐसा मतलब शिक्षक जो है इस सिद्धांत का अनिवार्य अनिवार्य रूप से पालनीयम भवति, पालन करता है। जब बच्चा क्या हो जाए, बच्चा स्वतंत्र रूप से वातावरण हम उसको दें तब, अर्थात कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट ना दे दें, बच्चे को फ्री करें थोड़ा ताकि वो अपने विचारों को रख पाए, ठीक, तब वहाँ पे हम अच्छे से उसको समझ पाएंगे और अच्छे तरीके से उसका उपचारात्मक शिक्षण कर पाएंगे। अब आगे है प्रयत्न सिद्धांत। प्रयत्न का सिद्धांत, जनानाम मतानुसारेण संस्कृत भाषा अतीव जटिला वर्तते। लोगों के मत के अनुसार, मतलब लोगों के विचारों के अनुसार संस्कृत भाषा अत्यंत ही जटिल बताई जाती है। क्या है? अतीव जटिला वर्तते। अतः अस्याः भाषायां शिक्षणे, अतः इस भाषा के शिक्षण में अधिक प्रयास से आवश्यकता वर्तते। अतः इस भाषा शिक्षण के लिए, इस भाषा को पढ़ने के लिए या पढ़ाने के लिए या सीखने के लिए अधिक प्रयास की आवश्यकता होती है। सिखाने के लिए टीचर को अब प्रयास करना पड़ेगा और सीखने के लिए बच्चों को भी प्रयास करना पड़ेगा।
वर्ण, पद, शब्द, वाक्यानाम सम्यक ज्ञानाय, इन सभी को सम्यक रूप से अर्थात भली भांति जानने के लिए अधिक प्रयत्न करणीय, अधिक प्रयत्न करना चाहिए। तेन इयम भाषा सरली भवितुम शक्नोति, जिससे इस भाषा, यह भाषा क्या हो जाएगा, सरल हो सकता है। अर्थात जब हम इन सबको सम्यक रूप से भली भांति अगर समझा लेंगे तब वह उस भाषा को सीखने के लिए आसानी हो जाएगी, बच्चे को थोड़ा सरल लगने लगेगा। और जब उसमें हम इन सबको पता ही न रहे तो नहीं कर पाओगे। जैसे सपोज करो कि आप लोग विद्यार्थी हैं, मांगा जाए पेन और आप उठा के दे रहे हो कॉपी, मांगा जाए कॉपी आप उठा के दे रहे हो किताब, तो आपको भली भांति पता होना चाहिए कि पेन क्या है, पेंसिल क्या है, रबर क्या है, किताब किसे कहते हैं, कॉपी किसे कहते हैं। सबको प्रॉपर तरीके से जब पता रहेगा तो आप उस चीज़ का लेन देन आसानी से कर सकते हो। उसी तरीके से भाषा में भी होता है कि जब आप जो चीज़ उसके जो फंडामेंटल चीज़ें होती हैं अगर उसको जान रहे होते हो तो निश्चित तरीके से उस चीज़ को सीखना आपके लिए क्या हो जाता है, आसान हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हम लोग अब। चयन एवं विभाजन का सिद्धांत, ये भी बहुत जरूरी है। जैसे सपोज करो आप कोई पाठ पढ़ा रहे हो, मान लो पाठ में रक्षाबंधन का चैप्टर है, उसी मान के चलो कि होली का भी चैप्टर है, दिवाली का भी चैप्टर है, तो आप ऐसा करो चैप्टर में आगे पीछे भले दिया हो लेकिन आप रक्षाबंधन के त्योहार के आसपास जो है रक्षाबंधन का चैप्टर पढ़ाइए, स्वतंत्रता दिवस के आसपास स्वतंत्रता दिवस वाला चैप्टर पढ़ाइए, दिवाली त्योहार के आसपास दिवाली को पढ़ाइए, माने जिस जिससे वो संबंधित हो उसके आसपास अगर उस टॉपिक को आप चयन करते हैं, उस टॉपिक को पढ़ाने के लिए चयन करते हैं कि हाँ इसको हम इस समय पढ़ाएंगे, तो यही होता है चयन चयन एवं विभाजन का सिद्धांत। कभी भी क्या होता है कि इसको इतना चीज अभी जान लो, इतना बाद में जान लेना। जैसे ठंडी वाले कहानी हो तो ठंडी में सुनाओ, बड़े अच्छे से बच्चा समझ पाएगा, ठीक। गर्मी वाला गर्मी में बताओ, वह तोड़ती पत्थर वाला गर्मी में पढ़ाओ, ठीक। तो चयन एवं विभाजन सिद्धांत यही है कि संस्कृत शिक्षण निर्धारित पाठ्यक्रम में निर्धारित पाठ्यक्रम में पठानाम पाठानाम चयनम पर्वाणाम उत्सवानाम मुख्य दिवसानाम ऋतूनाम च आधारेण करणीयम। कह रहे हैं कि संस्कृत भाषा शिक्षण जो है, संस्कृत शिक्षण के समय जो पाठ्यक्रम है उसमें कौन सा पाठ कब पढ़ाना चाहिए, तो उसमें उस पाठ को उस ऋतु से संबंधित, उस उत्सव के अवसर पर, उस दिवस के आसपास पढ़ाना चाहिए। अगर आप उस तरीके से पढ़ाओगे तो बच्चे के अंदर जिज्ञासा भी अधिक होगा, बच्चा उस चीज को समझ पाएगा, ज्यादा समझ पाता है, उसको समय मिल जाता है और आसपास वह त्यौहार भी मनाए जाते हैं तो उसको खुद वो जी रहा होता है उस लाइफ को, तो निश्चित तरीके से क्या होगा कि उसमें थोड़ा अच्छे से उसकी लर्निंग हो पाएगी। हम्म, ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं।
शिक्षण सूत्र आ गया है। इसके पहले हम लोग सभी लोग क्या पढ़े हैं, अभी अभी सब सभी के सभी शिक्षण सिद्धांत पढ़े हैं। शिक्षण सिद्धांत, इसके अलावा भी कुछ और शिक्षण सिद्धांत, जब आप दस सिद्धांत जो लोग पढ़े हैं ये मूल रूप से यही सब आते हैं। कुछ और शिक्षण सिद्धांत अगर किसी पुस्तक में देखने को मिलते हैं तो आप उसको अब समझ सकते हैं कि हाँ किस लिए बनाया गया होगा, किस तरीके से वह दिया जा रहा है। जैसे अभी मैं आपको कुछ एक लिस्ट दिखाने चल रहा हूँ, सोच रहा हूँ कि एक लिस्ट आपको दिखा दूँ जिसमें मैं कुछ शिक्षण सूत्रों को एक जगह पे जो यह लिखे गए हैं उसको उस तरीके से रखे हैं। अभी एक सेकंड आप लोग थोड़ा सा समय दीजिएगा, मैं उसको दिखा रहा हूँ। हम्म, शिक्षण सिद्धांत। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम, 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 बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। यहाँ चला गया भाई। अच्युतं केशवं कृष्णदामोदरं रामनारायणं। डेस्कटॉप पर हम सेव कर रहे हैं, अभी को आया। तो यहाँ पे आप लोग अगर देखें तो यहाँ पर हम लोग बताए थे कि संस्कृत भाषा शिक्षण सिद्धांत क्या होते हैं। किसी भी भाषा शिक्षण के सफलता के लिए बनाए गए नियम जो जो भाषा शिक्षण के आधार के स्वरूप होते हैं। मतलब ध्यान देना, यहाँ पे हम कुछ डिस्कशन कर दे रहे हैं इस वाले पर भी, ताकि आपको समझने में थोड़ी सी आसान हो जाए कि संस्कृत भाषा शिक्षण सिद्धांत जब हम इस वाले इसको पढ़ा रहे थे तो इसमें हम आपको चर्चा किए थे इस वाले पॉइंट पर, ठीक। संस्कृत भाषा शिक्षण सिद्धांत किसी भी भाषा शिक्षण के सफलता के लिए बनाए गए नियम जो भाषा शिक्षण के आधार स्वरूप होते हैं, भाषा शिक्षण के भाषा शिक्षण के सामान्य सिद्धांत कहे जाते हैं किसी भी भाषा के लिए। अब यहीं अगर हम संस्कृत भाषा के लिए बनाएं कि संस्कृत भाषा शिक्षण की विशेषताओं को ध्यान में रख कर करके उसकी सफलता के लिए बनाए गए नियम संस्कृत भाषा शिक्षण सिद्धांत कहते हैं। अर्थात जिस भाषा को सफल बनाने के लिए उसको ध्यान में रखते हुए जो हम नियम बनाते हैं उसके अनुसार जो है उसी का भाषा शिक्षण सिद्धांत कहा जाएगा। जैसे संस्कृत के लिए बनाया है तो संस्कृत भाषा शिक्षण सिद्धांत।
भाषा शिक्षण सिद्धांतों का अनुसरण करके ही भाषा शिक्षण को सफल बनाया जा सकता है, अदरवाइज आप बहुत मेहनत करते रहोगे, रगड़ते रहोगे, वो बहुत अच्छे से नहीं हो पाता है। तो क्या किया जाना चाहिए भाषा, अब देखो हमारी फोटो थोड़ी सी दिक्कत कर रही है तो हम इसको थोड़ा और साइड में कर दे रहे हैं, ठीक है। तो चलिए, तो इसमें क्या हो जाएगा कि भाषा शिक्षण का, भाषा शिक्षण सिद्धांत का प्रयोग आपको करना चाहिए। अब देखो यही जो है भाषा शिक्षण सिद्धांत जो मैं बात में अभी जो बात कर रहा था कि कुछ जो टॉपिक वाइज इस तरीके से भी देखने को मिलते हैं, तो आप इसको भी ध्यान से देख लो। चलो हम इस पर एक एक चर्चा कर लेते हैं, जो टॉपिक आपने पढ़ा है वही सारे टॉपिक यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो क्या है संस्कृत भाषा शिक्षण सिद्धांताः, स्वाभाविकतया स्वाभाविकतया सिद्धांतः, स्वाभाविकतया सिद्धांतः माने स्वाभाविक रूप से सीखने का सिद्धांत जो अभी आज मैं बताया हूं। क्रियाशीलताया सिद्धांत, जब बच्चा क्रियाशील होगा तो उसको और तेजी से समझ पाएगा, सीख पाएगा, क्रियाशील, उत्सुक, जिज्ञासु, ठीक है, इस तरीके से। फिर हम लोग पढ़े थे मौखिक कार्य से सिद्धांत, मौखिक कार्य का सिद्धांत। उसके बाद आज ही पढ़े रुचि सिद्धांत, रुचि का सिद्धांत। अब देखो ये वाला सिद्धांत आप इसमें भी मैं नहीं बताया था, तो मैं तुमको लगा कुछ चीजें बता देते हैं। अनुपात क्रमयो सिद्धांत, अनुपात क्रम का सिद्धांत का मतलब है कि किसको हम किस अनुपात में बताएं, ठीक। जैसे भाषा सिखा रहे हैं तो कितने अनुपात में व्याकरण, कितने अनुपात में साहित्य, या फिर आ, कितना हमको बोल के सिखाना है, आ, बोल के तो ज्यादातर हो जाता है, इसे किस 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 अनुपात में बताएं, मतलब कुल मिला जुला करके ऐसा नहीं कि बस एक ढर्रा पकड़े उसी में चलते चले, नहीं, उसका अनुपात हो कि किस अनुपात में हमको कौन सी कार्य या किस किस क्रियाविधि में कह सकते हैं हम कि किस अधिगम सामग्री के साथ सिखाना है, उसका अनुपात बना के चलिए। वैयक्तिक भिन्नता या सिद्धांत है, अभी बताए हैं कि बच्चे अलग अलग जगहों से आते हैं तो उनमें भिन्नताएं होती हैं, तो उसका भी असर पड़ता है। एक है समवाय सिद्धांत। समवाय सिद्धांत एक बेहतरीन सिद्धांत आजकल देखने को मिल रहा है आप लोगों को समझने को कि समवाय सिद्धांत क्या है। देखो सभी सिद्धांतों की जो अच्छाइयां होती हैं उन सभी अच्छाइयों को लेकर करके बनाया गया एक सिद्धांत समवाय सिद्धांत कहा जाता है। मतलब समवाय सिद्धांत एक तरीके से कहा जाए तो बेस्ट कलेक्शन है। क्या है समवाय सिद्धांत, क्या होगा, एक बेस्ट कलेक्शन होगा। तो उसको उसको मतलब हर चीज में से जो बढ़िया बढ़िया चीजें हैं, बढ़िया बढ़िया सिद्धांत है, उसको सभी सिद्धांतों को लेकर बनाया गया हो। फिर क्या उद्देश्य उद्देश्य चयन से विभाजन से सिद्धांत, वही मैं बताया हूं, जैसे कौन सा पर्व है, किस पर्व के अनुसार आपको कौन सा चैप्टर पढ़ाना है, उसके उसी के हिसाब से आपको विभाजन कर लेना चाहिए। फिर क्या है एकता या सहभागिता या च सिद्धांत, बच्चे जब एक रूप होकर करके ग्रुप में काम करते हैं तब भी वो अच्छे से सीखते हैं, तो ये भी हो जाता है। फिर आप लोग पढ़े बहुमुखी सिद्धांत है, ये मैं बता ही दिया। आगे भावनात्मक अभिव्यक्ति सिद्धांत है, बच्चे को किसी टॉपिक पर बोलने का भी अवसर दीजिए ताकि वो अपनी अभिव्यक्ति जो बच्चा जो सोच रहा है उस उसके बारे में वो कर पाए ना। फिर प्रयत्न से सिद्धांत है, प्रयत्न का सिद्धांत मैं बता चुका हूं। अनुकरण से सिद्धांत, अनुकरण करके भी बच्चा बहुत कुछ सीखता है।
अनुकरण करके भी बच्चा बहुत कुछ सीखता है, तो यह भी एक सिद्धांत माना जाएगा। बहुत कुछ जो है बच्चा अनुकरण करते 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 देखते चलते उससे भी सीख लेता है। ठीक, तो यह सब सिद्धांत जो हैं आपको संस्कृत पढ़ते वक्त बहुत ही हेल्प करेगा, तो इन सबको पढ़िए। और आगे सब इसी टॉपिक को हम हिंदी में एक एक कर करके यहाँ पर डिस्कस किए थे। हिंदी में जो लोग पढ़े होंगे वो ठीक है, अदरवाइज अभी आप लोग संस्कृत में हमारे साथ पढ़ रहे हैं और अब उसको हम क्या किए हैं कि पॉइंट वाइज पॉइंट आपको बताए हैं। जिसको उससे ना समझ में आए वो मेरी ये वाली भी क्लास मैं अभी आगे दे दूंगा, चूंकि अभी संस्कृत में चूंकि आप लोग लगाए थे कि नहीं हमको संस्कृत वाला ही करना है, तो हम संस्कृत में भी करवा दिए थे। और जिन लोगों को ऐसे वाली भी क्लास चाहिए कि हाँ हिंदी वाली भी एक बार पढ़ लेते समझ लेते, तो ये भी क्लास हमारी अवेलेबल है, आप लोगों को मिल जाएगी। और अभी इस ऐप पे भी मिल जाएगा ताकि आप लोग ये भी क्लास कर सकें। फिलहाल एक ही करें, अभी संस्कृत वाला कर लें तो ज़्यादा सही है। शुरुआती दौर में अगर सीख रहे हैं कोई तो इसको कर लें तो अब भी बढ़िया है, ताकि सीखने में बहुत मदद करता है, आसानी हो जाता है इससे, थोड़ा पढ़ लेंगे हो जाएगा। जैसे यहाँ देखिए स्वाभाविकता सिद्धांत है, स्वाभाविकता, स्वाभाविकता यहाँ ध्यान, स्वाभाविकता का अर्थ है, स्वाभाविकता का अर्थ होता है किसी भी भाषा को बिना किसी दबाव के स्वाभाविक रूप से घर के वातावरण में सीखना। बिना किसी दबाव के बच्चा क्या करता है, घर के वातावरण में स्वयं से अपने से ही जो बच्चे, जो लोग आप आपस में बातचीत करते रहते हैं, ताऊ चाचा दादा जो भी लोग हैं, पिताजी मा, माताजी जो भी हैं, उन सभी लोग जो बात करते हैं उसको सुन कर करके सहज रूप से बिना किसी दबाव के सीखता है। वही क्या है, यही इसी प्रकार के सीखने को बोलते हैं स्वाभाविकता का सिद्धांत है। जब बालक घर में भाषा को सीखता है तो वह भाषा को स्वाभाविक रूप से सीखता है। यही है भाषा का स्वाभाविकता सिद्धांत। अर्थात उस भाषा को बोलने वाले लोग उसके आसपास मौजूद होते हैं और उन सब की बातों को सुन करके बिना किसी व्याकरण ज्ञान की सह-, सहजता से ही उस भाषा को सीख लेता है। तो कितना आराम से वह सीख लेता है, सोचो। स्वाभाविकता सिद्धांत यही है ना कि जो भी लोग उसके आसपास बोल रहे हैं उन सभी लोगों की बातों को वह सुन कर करके केवल बिना किसी व्याकरण का, उसका बहुत सारा नियम उपनियम उस भाषा का नहीं जानता है, फिर भी वो क्या कर लेता है, सीख लेता है। इसी तरीके से देखो हम यहाँ पर बता दिए हैं इसके महत्वपूर्ण बिंदु क्या क्या हैं कि इस सिद्धांत के अंतर्गत भाषा स्वभाव से सीखी जाती है, बात सही है। अब यही चीज वहां पे हम बताएं आपको संस्कृत में भाषा सीखने के लिए भाषा कौशलों के स्वाभाविक क्रम जो श्रवण, भाषण, पठन, लेखन, इसको ध्यान में रखना चाहिए। कुछ लोग तो डायरेक्टली भी कुछ सीखते हैं, लेकिन अगर आप इस क्रम को ध्यान में रखते हैं तो भाषा सीखना सहज हो जाता है, आसान हो जाता है। प्रारंभिक अवस्था में लिखित पक्ष की अपेक्षा मौखिक पक्ष पर ध्यान देना चाहिए। मैं बताया हूं कि श्रवण पर और भाषण पर अधिक जोर देना चाहिए बच्चों के लिए। जब बच्चे का मौखिक पक्ष मजबूत हो जाए फिर आपको आगे लिखित पक्ष पर ध्यान देना चाहिए, अर्थात पढ़ना और लिखने पर ध्यान देना चाहिए। फिर क्या है, अध्यापक संस्कृत भाषा में व्यवहार करें। जब अध्यापक संस्कृत भाषा में व्यवहार करेंगे तो बच्चा सुनेगा, संस्कृत बोलेगा, फिर बच्चे भी क्या करेंगे, एक दूसरे से संस्कृत भाषा में ही भाषा व्यवहार करेंगे।
ना। तो जब संस्कृत में ही बोलेंगे, संस्कृत में ही सुनेंगे, संस्कृत में बाल गीत, संस्कृत में सुभाषित वचन, संस्कृत में कहानियां, जब संस्कृत में वह भाषा व्यवहार करने लगेंगे तो संस्कृत सीखना आसान आसानी से हो जाएगा, अर्थात वह स्वाभाविक रूप से संस्कृत सीख सकेंगे। अर्थात जिस भाषा का प्रयोग हम जिस भाषा का प्रयोग करते रहेंगे वह भाषा सीखना आसान हो जाएगा, बिना किसी जोर जबरदस्ती, बिना किसी बहुत कठिन नियम या बहुत सारे व्याकरण के नियमों को जाने ही बच्चा उस भाषा को बोलने लगता है। इसी प्रकार के सीखने को हम लोग कहते हैं स्वाभाविकता का सिद्धांत। बच्चा स्वभाव से सीख रहा है। संस्कृत श्लोक, बाल गीत, इन सब का आयोजन हो, शुद्ध उच्चारण का अभ्यास कराया जाए। इसमें बालक भय रहित एवं कृत्रिमता से रहित अधिगम करता है, अर्थात दिखावटी नहीं अधिगम करता है, भय से मुक्त होकर करके बड़े मस्ती में आराम से पढ़ता है। यह है स्वाभाविकता का सिद्धांत। तो जब आ, समय और रहता है, आप लोग मेरा ये वाला भी क्लास जब हम इसको डिस्कस करते हैं तो जरूर देखिएगा। इसको अभी मैं आप लोगों को यहाँ पे देखिए पूरा का पूरा यही पॉइंट वाइज पॉइंट, यहाँ पे देखिए मैं पॉइंट वाइज पॉइंट व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत, इसका सिद्धांत संस्कृत में यहाँ पे है, संस्कृत में आप लोग करवाया हूँ। और यहाँ पे आप लोग देखे हैं कि यह सारे के सारे सिद्धांत जितने भी हैं सिद्धांत, सबको मैं यहाँ हिंदी के इन भाषाओं इस तरीके से मैं करवाया हूँ। जैसे क्रियाशीलता का सिद्धांत देख लीजिए, एकाग मैं इसको डिस्कस कर दे रहा हूँ अभी। भाषा में दक्षता प्राप्त करने के लिए हमेशा क्रियाशीलता, प्रयोग और अभ्यास की आवश्यकता होती है। क्रियाशीलता का मतलब प्रयोग और अभ्यास, इसको करने से बच्चा क्रियाशील होता है, बच्चा उसका प्रयोग करता है, अभ्यास करता है, ठीक, इसकी आवश्यकता होती है। अतः क्रियाशीलता, प्रयोग और अभ्यास निरंतर जरूरी है। क्रियाशीलता मतलब प्रयोग और अभ्यास, यह क्या होना चाहिए, निरंतर जरूरी है। बालक करके सीखता है, अतः बार बार कार्य को करवाना चाहिए। आप भी जानते हैं बालक करके सीखता है। ये सब जो है ना, ये सब ये सब कीवर्ड हैं, ये सब कीवर्ड हैं। जब आप परीक्षा, जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे देखोगे यही सब मिल जाते हैं। बस दिक्कत इत, बस इतना ही है कि यहाँ पे समझने के लिए हिंदी में है और संस्कृत में है। कठिन सब एकदम एग्जैक्टली संस्कृत ट्रांसलेशन एक एक लाइन का नहीं है, लेकिन वहां पे की वाइज बना करके उसको दिया गया, वो और बढ़िया से दे दिया गया है शॉर्ट तरीके से। कठिन शब्दों एवं ध्वनियों के उच्चारण का अभ्यास कराना चाहिए ताकि बच्चा कठिन शब्दों को उसके ध्वनि के अनुसार बोल पाए। संस्कृत भाषा में अभिव्यक्ति माने बच्चा बोले, बच्चा भी अपने विचारों को रखे, टीचर भी अपने विचारों को रखेगा तो बच्चा भी अपने आप करते करते करेगा। संस्कृत को संस्कृत माध्यम में पढ़ाना, संस्कृत अनुच्छेदों का आ, का आ, जो कह सकते हैं कि शुद्धतापूर्ण तरीके से और अनुच्छेदों का किसके पूर्वक क्या कह सकते हैं, कुशलतापूर्वक या एक शुद्धतापूर्वक जोर जोर से पढ़ना, ठीक, शुद्धतापूर्ण तरीके से, ठीक। पूरी लाइन यहाँ पे एक एक लाइन शब्द छूट गया, ऐसे नहीं बन रहा है। अभ्यास हेतु पतंजलि के तीन बिंदुओं का अनुकरण करवाना, कौन कौन, रुचि, निरंतरता और वैराग्य। ये तीन, बच्चे का उसमें रुचि हो, निरंतरता बनी रहे, वैराग्य। थॉर्नडाइक प्रयत्न एवं त्रुटि का सिद्धांत एवं उसके प्रभाव के तीन नियम इसी सिद्धांत पर आधारित हैं। किस पर? क्रियाशीलता के सिद्धांत पर। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर बहुत सारा पूरा का पूरा हिंदी में भी डिस्कस किया हूँ, तो ये सब सारी चीज़ें आप लोगों को मिल जाएंगी और आगे जो लोग और पढ़ेंगे उनको दोनों माध्यम मिल जाएगा, ये संस्कृत माध्यम में और एक जो अभी मैं ऐसा हिंदी माध्यम में और जो मैं अभी यहाँ पर संस्कृत माध्यम में कर रहा था, जो आप लोगों के लिए अभी ये दे रहा हूँ। एग्जाम की पॉइंट ऑफ व्यू से सीधे सीधे लाइन मैच कर जाता है परीक्षा में। कुछ लोग जब उससे पढ़ाए, दो तीन बार उससे पढ़ाए, बहुत सारे लोग उसको पढ़े तो क्या सर संस्कृत में अब एक बार पढ़ा दीजिए। तो मैं सोचा कि आप लोगों को अब ये संस्कृत में ही यह प्रोवाइड करा दें, क्योंकि संस्कृत में आप लोग देना भी है, तो मैं इस बार जो है संस्कृत में आप लोगों को ले दे रहा हूँ। और आप लोग जितने भी लोग हैं सभी लोग इसको प्रैक्टिस करें, रिवाइज करें। जब एक एक लाइन को पढ़ोगे, समझोगे, विश्वास करिए आप सीधे सीधे परीक्षा में जाओगे जब, या क्वेश्चन जब हमारे साथ प्रैक्टिस सेट सॉल्व करोगे तो उसमें वो ये लाइनें जो यहाँ पर संस्कृत में आ रही हैं ना, ये सब लाइनें वहाँ पे खुद ब खुद दिखाई देंगी, और जब वहाँ पे दिखाई देंगी तो निश्चित तरीके से आप सीख पाओगे। इसका मतलब है सिद्धांतों की संख्या के बारे में अगर बात किया जाए तो इसकी संख्या बहुत फिक्स नहीं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह पॉइंट हम यहाँ पे दिए हैं। जबकि देखो यहाँ पर हम आठ पॉइंट नौ, यहाँ देखो नौ है, ठीक है, ये ऐसे हिंदी वाला नौ है, वैसे छप गया है नौ, और एक दस पॉइंट हम यहाँ पर चर्चा किए हैं, ठीक। यहाँ पर हम लोग कितने पॉइंट चर्चा किए, दस पॉइंट हम लोग यहाँ पर चर्चा किए हैं। तो कोई संख्या पे ऊपर मत जाइएगा, ये सब सिद्धांत हैं, ठीक। कुछ और विद्वान जन कुछ और सिद्धांतों को भी माने होंगे कि नहीं हम इस सिद्धांत से भी बच्चे को सिखा सकते हैं। तो जो जैसे जिस सिद्धांत का प्रयोग करें, ध्यान रखिएगा उद्देश्य यही होना चाहिए कि बच्चा कैसे आसानी से सरलतापूर्वक शुद्धपूर्ण तरीके से सीख पाए, भाषा सीखे ना, वही सारे चीज़ों का हम लोग यहाँ पर प्रयोग करेंगे। अब हम लोग बात करेंगे शिक्षण सूत्रों पर। किस पे बात करेंगे? शिक्षण सूत्रों पर। नेक्स्ट क्लास में अब हम लोग बात करेंगे संस्कृत शिक्षण सूत्राणि। अब सूत्रों पे हम लोग बात करेंगे, कुछ सूत्रों को पढ़ेंगे, फिर आगे डिस्कस करते हुए पेडागॉजी मांग चलिए एक समराइज पार्ट्स में आप लोगों को एकदम पूरा का पूरा जो महत्वपूर्ण टॉपिक है, महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं, उसको एक जगह पर लेकर करके यह क्लास दिया जा रहा है। और, और विस्तृत पढ़ने के लिए हम वो वाली भी क्लास आप लोगों को प्रोवाइड करा देंगे जो अभी यहाँ पर ये वाली दिखा रहे थे, इसके साथ में जो डिस्कस हुआ है तो वो सब कुछ दे देंगे, ठीक है। फिलहाल अभी आप लोग इस वाले पर विशेष ध्यान लगाइए, इससे सीधे सीधे आपका क्वेश्चन सीधे इसी से मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, जय हिंद।